हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSI का जो रिज़ल्ट है आपका वो आ चुका है और कट ऑफ आप सब देख ही चुके होंगे कि कितनी हाई कट ऑफ जो है वो गई है UPSI के एग्ज़ाम की। तो इसमें बहुत से कैंडिडेटों की ये समस्या आ रही है कि कट ऑफ से उनके रो मार्क्स जो हैं वो ज़्यादा थे, लेकिन फिर भी उनका जो है कट ऑफ क्लियर वाले कैंडिडेट जो उन्होंने लिस्ट निकाली है उसके अंदर उनका रोल नंबर नहीं है। और बहुत से कैंडिडेट ये डिमांड कर रहे हैं कि हमारा जो score card है वो कब तक अपलोड किया जाएगा। और उसके बाद तीसरा हमारा पॉइंट है कि सेकंड लिस्ट जो है वो आपकी जारी होगी या नहीं होगी। तो इन सभी चीज़ों पर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आप वीडियो को स्किप ना करें और बेकार के कमेंट भी ना करें कि ये क्या हो गया, ये ऐसा कैसे हो जाएगा, ये सब। आप वीडियो को समझें, क्योंकि आपके पास नौकरी नहीं है, आप एक स्ट्रगलर हैं, तो आपके पास सिर्फ एक ही चीज़ है, मेहनत। अगर आप उससे भी पीछे हट जाएंगे तो आप ज़िंदगी में फिर आगे नौकरी नहीं ले सकते। तो आप पॉजिटिव सोचिए और इस वीडियो को समझिए। जैसा कि मैं आपको इसमें बताता हूँ कि UPSI का जो है रिज़ल्ट आया, रिज़ल्ट में जो कट ऑफ है वो बहुत हाई गई, क्योंकि इतनी हाई कट ऑफ का किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि जो कट ऑफ है वो इतनी हाई चली जाएगी। फिर भी जो है कट ऑफ यूआर की अगर मैं बात करता हूँ तो 121 सवाल पर गई। ओबीसी की अगर बात करता हूँ तो 115 सवाल के आसपास गई और एससी की अगर बात करता हूँ तो 104 सवाल पर इनकी जो कट ऑफ गई। ये बहुत ही हाई कट ऑफ है। जो सभी की प्रिडिक्शन थी वो 112 सवाल यूआर के लिए और एससी के ओबीसी के लिए 105 सवाल के करीब और एससी के लिए 95 सवाल के करीब सबकी जो प्रिडिक्शन थी वो ये थी। लेकिन प्रिडिक्शन से अलग जो कट ऑफ आई वो इस तरीके से आई कि इतने सवाल पर कट ऑफ लगनी चाहिए, लेकिन डिपार्टमेंट ने जो जारी की कट ऑफ वो इस आधार पर की है। अब जो डिपार्टमेंट है उसने 9534 वैकेंसी के लिए तीन पॉइंट पाँच टाइम्स कैंडिडेट को, यानी कि ज़्यादा ही हैं, तीन पॉइंट सिक्स होंगे या थ्री पॉइंट सेवन होंगे, यानी कि लगभग एक पोस्ट पर इन्होंने थ्री पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े तीन बच्चों को D V P S T के लिए बुलाया है। अब आप ये देखिए, मैं आपको second list aayegi ya nhi आएगी इसके बारे में बताता हूँ। एक पोस्ट पर इन्होंने साढ़े तीन बच्चों को बुलाया है। D V P S T में मान लो ये सारे बच्चे पास हो गए, लेकिन हम ये मान के चलते हैं कि अगर मैं आपको और भी एग्ज़ाम का डाटा दूं, जैसे कि एसएससी जीडी होता है या फिर एसएससी सीपीओ होता है, उन सब में जो है टेन टाइम्स कैंडिडेट को फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। अब आप ये बोल लीजिए कि इसके अंदर टाइम ज़्यादा है तो इसकी रैंक भी ज़्यादा है, और आप सभी को पता है कि एक कांस्टेबल वाला जो कैंडिडेट होगा वो 24 मिनट के अंदर 4800 मीटर तो मार सकता है, लेकिन अगर उससे ये कहा जाए कि तू भाई एसआई का पेपर क्लियर कर लेगा क्या, तो वो बोलेगा नहीं यार बहुत हैवी पेपर आता है, ये है वो है, उसके अंदर मैथ भी अच्छी आती है, रीजनिंग भी अच्छी आती है, तो वो नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर मैं जो यूपीएसआई या फिर एसआई के लिए एसआई सीपीओ में भी जो कैंडिडेट होते हैं उनका फिजिकल जो होता है वो थोड़ा सा लो होता है, यानी कि उनका क्या होता है कि वो फिजिकल की तैयारी तब करते हैं जब वो रिज़ल्ट में अपना नाम देख लेते हैं। अगर रिज़ल्ट में उनका नाम नहीं है तो वो फिजिकल की तैयारी नहीं करते, अगर फिजिकल, अगर रिज़ल्ट में उनका नाम है तो वो तैयारी स्टार्ट करते हैं तब से। और ये आप सबको पता है कि गर्मी के टाइम में पाँच किलोमीटर की दौड़ करना कितना मुश्किल होता है बॉयज़ के लिए। और अगर मैं गर्ल्स की बात करता हूँ तो चौबीस सौ मीटर उनके लिए भी बहुत ही मुश्किल पड़ने वाला है, क्योंकि आपकी रेस जो होगी वो धूप में ही होगी। जाहिर सी बात है, आज आजकल तो साढ़े छः बजे धूप निकल जाती है, तो अगर आपकी रेस नौ बजे भी होती है तो आपको धूप में ही भागना होगा। और धूप के अंदर भागने का मत-, मतलब है कि आपने स्टेमिना अगर बिल्ड कर रखा है, आपने बहुत लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं फिजिकल की, तो आप इजीली निकाल देंगे। लेकिन मैंने एग्ज़ाम दिए हैं फिजिकल के जो टाइम्स होते हैं, जैसे कि एसएससी जो लेता है वो टेन टाइम्स लेता है, जीडी के अंदर जो अभी लिए गए हैं हाल फिलहाल में उसका रिजल्ट आया तो इलेवन टाइम्स कैंडिडेट लिए गए हैं। उसके अंदर फिजिकल थोड़ा सा टफ होता है। वो क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर टाइम कम होता है। उसके अंदर चौबीस मिनट के अंदर आपको पाँच किलोमीटर की जो है रेस लगानी होती है, लेकिन इसके अंदर आपके अट्ठाईस मिनट हैं।
अट्ठाईस मिनट। लेकिन उन कैंडिडेट का मैं बात करना चाहूँगा जो कट ऑफ से कुछ नंबर कम है उनके रॉ मार्क्स। जैसे कि यूआर के लिए बात करूँ, अगर 121 पे कट ऑफ गई है, अगर उनके 119 के आसपास हैं, और ओबीसी में बात करता हूँ 115 कट ऑफ गई है, अगर उनके 111 के आसपास हैं, एससी में अगर 104 कट ऑफ गई है तो निन्यानवे के आसपास हैं, तो वो अपने आप को मान स-, मान सकते हैं, क्योंकि अगर पहली लिस्ट के अंदर उनको फिजिकल के लिए 9534 कैंडिडेट फिजिकल में पास नहीं हुए तो जाहिर सी बात है उनको सेकंड लिस्ट जो है निकालनी ही पड़ेगी। और उसके बाद अगर आपको एक वीक पहले पता चले कि आपका फिजिकल है और आपने कोई तैयारी नहीं की है, तो आप क्या पाँच किलोमीटर या फिर ढाई किलोमीटर की जो रेस है वो इजीली मार पाएंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इतनी गर्मी के अंदर वही कैंडिडेट पास कर सकता है फिजिकल जो पहले से तैयारी क-, कर रहा है। लंबी दौड़ के लिए आप दस दिन भागकर या बीस दिन भागकर फिजिकल क्लियर नहीं कर सकते। तो सेकंड लिस्ट जो है आने के आपके पूरे पूरे चांसेस हैं, अगर डिपार्टमेंट के अंदर कोई और चीज़ें नहीं हुई तो सेकंड लिस्ट आपकी ज़रूर आएगी। और अगर मैं score card की बात करता हूं तो dv/pst के बाद, dv/pst के बाद आपका score card भी जारी किया जा सकता है। Final list, final cut off की अगर मैं बात करता हूं तो final cut off इस कट ऑफ से अलग होगी, क्योंकि अगर मान लीजिए कि सेकंड लिस्ट आती है और सेकंड, second list जारी करने के लिए इनको थोड़ी सी कट ऑफ डाउन भी करनी होगी, तो फाइनल कट ऑफ जो है वो ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगी, क्योंकि जो सेकंड लिस्ट में आएंगे ऑब्वियस सी बात है उनके नंबर थोड़े से कम होंगे अब की जो लिस्ट आई है उससे। तो फाइनल जो रिजल्ट है, फाइनल जो कट ऑफ है उसके बारे में अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता। अगर सेकंड लिस्ट आती है तो आपकी फाइनल कट ऑफ जो है वो डिक्रीज होगी होगी। अगर सेकंड लिस्ट नहीं आती है तो आपकी कट ऑफ है जो यही रहेगी जो अब है, इससे चार पांच सवाल जो हैं वो ज़्यादा हो जाएगी। अगर किसी के स-, चार पांच सवाल इसके अंदर ज़्यादा हैं तो वो अपने आप को सेफ माने, बस फिजिकल की तैयारी करे।
आशा करता हूँ मैंने इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए होंगे और आपके मन में कोई भी ऐसी वैसी अगर बात आ रही है तो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, क्योंकि डिपार्टमेंट के अंदर और फिजिकल के अंदर, फिजिकल के अंदर हमेशा ये माना जाता है कि 10 कैंडिडेट के अंदर से एक कैंडिडेट को हम उठाएंगे, लेकिन UPSI के अंदर ऐसा नहीं है। इन्हें ऐसा लगता है कि हम साढ़े तीन कैंडिडेट के अंदर ही एक कैंडिडेट को उठा लेंगे। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, सीपीओ एसआई का 2019 में रनिंग हुई थी टीयर फर्स्ट के बाद, तो उसके अंदर अड़तालीस हज़ार बंदों में से, अड़तालीस हज़ार कैंडिडेट्स के अंदर से सिर्फ पाँच हज़ार कैंडिडेट ऐसे थे जो फिजिकल में पास हुए थे। उसके अंदर क्या था, साढ़े छः मिनट के अंदर आपकी 1600 मीटर की दौड़ थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके सेकंड लिस्ट जो है वो आएगी या नहीं आएगी। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you.